किया आप एक हाउसवाइब हैं या क्या आपके पास बहुत सारी जिनमेदारिया हैं या फिर आप एक कमबाइंड फैमिली में रहते हैं और या फिर तैयारी करने में बहुत सारी दिक्कते हैं या टाइम नहीं मिलता तो आपके लिए आज की सकसे स्टोरी सुननी बहुत जरू से हैं और जिन्होंने हमारे मेटमोफसिस में पूरी ट्रेंडिंग ली और ना सिर्फ ल्टी की ट्रेंडिंग ली बलकि लेक्चर की और ल्टी में उन्होंने पुरे उत्राखंट के अंदर नाइन्थ रेंग हांसल की थी जनरल में और इस बार सिक्स्थ की है यानि कि दो तीन पायदान और उपर पहुँच गई है और रजनी जोशी की कहानी अपने आप में बहुत रोचक और इंटरस्टिंग है जो आप उन्हीं के मूँ से सुनिएगा बस मैं दो तीन बातें उनके बारें बता देना चाहता हूं कि रजनी जब आई थी तो वो एक समगरता से लिटरेचर की समझ को नहीं रखती थी और जब उन्होंने बहुत मेहनत की और किस तरीकी की मेहनत की वो आप से खुदी साजा कर भी है और मुझे इस बात की बहुत कुछी है कि उनमें दो तीन ऐसी खासियते हैं जो किसी भी एक व्यक्ति के अंदर होनी चाहिए अगर उसे गोल को हासिल करना है नमबर एर वो गोल पर पूरा फोकस रखती हैं नमबर दो वो गुरू पर पूरा विश्वास रखती हैं जो हम कहते थे वो पूरा करती थी उसे और किसी भी हालत में करती थी और उसके अलावा कुछ नहीं सोचती थी वो पूरा फोकस थी और नमबर थ्री ये था कि वो अपने गोल के लिए इतना फोकस थी कि जो भी हमने सेजेशन दिये थी सोचिल मेडिया से दूर रहना और यह सब उन्होंने पूरा फॉलू किया और उसी को सोचती थी लेकिन उससे भी बड़ी बात यह है कि उनके लिए मुझे एक शेर लाड़ाता है कुछ इस तरह से चल नजीर कारवा के साथ जब तूने चल सके तो तेरी दास्तां चले उनकी दास्तां कुछ ऐसी है क्योंकि लोग कहते हैं कि मैंने 5-6 घंटे पड़ा मैंने 8 घंटे है कि रजनी आगे भी और उपर जाएगी और आगे बहुत सारी सफलता है चीट करेगी हम पूरी इंटार मेटा मॉपसिस फैमली की ओर से आपको शुब कामनाएं देते हैं और हमने जो 22 सीट हासिल कियो एक्स्लूजिवली इंग्लिश में हासिल किये कई लोग अपने बाकी अगर चल रही है और यूट्यूब में भी और उसका श्रेल ले रहे हैं तो हमें श्रेल लेना नहीं है हमें सिर्फ यह है कि मेरा इस वीडियो का उदेश यह है कि मैं बच्चों तक और केंडिट्स तक एस्पिरेंस तक वो चीज पहुचाऊं जो रियल जिन्दगी की चीज कि वागिश्वर कम थे लगां फिर prayer लेकिन आप तक व कि शारी चीज आएंगी दमरीयों को बताना चाहएं और इससे पहले कि मैं आपको उनके स्टोरी तक ले जाओं बस एक एनाउंस्मेंट बहुत इंपॉटन्ट है कि इसी वीडियो के नीचे लिंक में मैं हमारे जो नए ऑफ-लाइन और उन-लाइन लेक्चरर और ल्टी के नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं 15-16 जून से वो इस बात पर डिपेंड करेगा कि उसमें कितने बच्चे उस तक इन्रॉल हो जाते हैं तो हमने अभी तक फाइनल डेट पंदर की हैं और जो भी स्टार्ट होगा हम हर हालत में दो या तीन दिन के अंदर 15 या 20 जून से हर हालत में बैचर स्टार्ट हो जाएंगे तो आप फटा-फट रजिस्टर करवाईए मैंने वर्टसेप के दो तीन ग्रुप के लिंक नीचे दिये हैं ऑफलाइन और ओल्लाइन के उसमें आप जरूर जॉइन कीजेगा और इस तरीके से आप मुझे ये ये जॉइन करने के बाद आप को सारी इंफॉर्मिशन हम वहीं शेयर करेंगे तो चलते हैं और सुनते हैं रजनी जोशी की जुवानी उनकी सफलता की कहानी जो कि बहुत ही शांदा है नमस्कार मेरा नाम है रजनी जोशी और आज मैं आपके साथ अपनी लेक्चरर के एक्स्पिरेंस को सेयर करना चाहती हूँ तो सबसे पहरे तो मैं धन्याद देना चाहूँगे भगवान का और नागिंद्रा सर का जिन के वज़ेसे मैं यहां पर हूँ उनके सपोर्ट, मोटिवेशन और गाइडेंस के बिना इस रेंक के साथ सक्सेस उपाना मेरे बस मैं नहीं था और मैं इसके साथ ही धन्याद देना चाहूँगे अपने पती देव का क्योंकि अगर उन्होंने मुझे फोर्स नहीं किया होता कोर्स लेने के लिए तो साथ मैंने मैं यूटूब पर सर्च ही नहीं करती और मैं लग्ली गनागेंदा सर्का वीडियो नहीं देख पाती कि जो उन्होंने एल्टी प्रेपरेशन और लेक्च्छर प्रेपरेशन के उपर बनाया था और वो वीडियो तो एक लाइफचेंजिंग वीडियो रहा मेरे लिए कि इसके बाद मैंने डिसाइड किया कि मैं अपनी प्रेपरेशन को नागेंदा के सर के साथ और कंटिनू रखूंगी और इसलिए मैं लेक्चरर का वी उनकी जो कोर्स था वो पर्चेज कर लिया और उसके बाद आगस्स से मैंने उनक्स पर्चेज किया था और उसके जब तक हमारी एग्जाम होई सर एए तक मारे गुड jetzt कि सर ने एक दिन हमारी दिन हमारी क्समिक्स मीक्स नहीं की कि काई बार जब बारा बज़े की क्लासेश होती थी तो मैं सो जाती थी और इसके बाद मैं सुभवट के वो रिकॉर्डड़ क्लासेश देख थी और ये सबसे बहुत ही बेनिफिशल चीज मुझे लगती है क्योंकि जो भी वीडियो जो भी क्लासेज अगर हमसे मेस हो जाती थी तो अगर हम तो वो हमारे बास recorded form में रहती हैं तो हम कितनी भी बार उसको देख सकते थे और अपने छूटे बे अपने concept को complete कर सकते थे और रही बाद कि मेरी क्या strategy रही किस तरह से मैंने ये lecturer का exam क्रैक किया तो सब मैं इसलिए बताओं तो एक housewife के लिए बच्चों के साथ कोई घंटे निकालना कोई fix घंटे निकालना और पढ़ाई करना ये बिल्कुल भी possible नहीं होता है तो मुझे जब जितना time मिलता था मैं बस पढ़ती थी और सबसे जो जैसे सर के जो recorded वीडियो थे वो मैं बार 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 सुनते रहती थी जब तिक मुझे जो important जो भी fact उसमें हो मुझे याद नहीं हो जाते थे क्योंकि बैठके पढ़ना copy pen लेके बैठे रहना और पढ़ना note करना हर वक्त possible नहीं होता है लेकिन ये एक आजकल एक वरदान में होंगे हम सब के लिए कि हमारे पास mobile है औ बस video on कर सकते हैं और अपना काम जितने भी घर के काम होते हों करते हैं और मैं उसको सुनते रहती थी इससे मुझे काफी हद तक मुझे बहुत सारी चीज़ाया है नोट करने की जुरुत भी नहीं पड़ी क्योंकि मुझे बार बार सुनते रही और मुझे याद होती गई औ या फिर मतलब वो कितना अच्छा करें मतलब अपनी पूरी रियल सिचुपिशन को पता चलते है उसमें और हमारा कान्फिडेंस हमको एक्जामिनेशन हॉल में कैसा हमको फील होने वाला है वो भी हमको अट्मोस्पेर भी हमको उसमें मिलता है और उसके बाद उसे भी अच्छे बाद यह होती है कि सर उस टेस्ट का अनालाइज करते है और हर एक बच्चे को परस्नली जो हमारी क्लास स्टार्ट होती है तो हर एक बच्चे को बोलते है कि आपका ये प्लस पॉइंट है और आपका ये माइनस पॉइंट है और उसको समझाते हैं अच्छे थे कि आपने कहां पर काम करना है कहां पर आप लेक कर रहे हो तो और उसके बाद हमारी क्लास स्टार्ट होती थी और यह हर हमारा एक रूटीन वर्क था तो ऐसे हमारी क्लास चलती रही और साथ ही मैं एक अड़्वाइस और भी दोना कि अगर ऐसे किसी ग्रूप साथ जूड़े हैं और आप पर पढ़ने के लिए ही पढ़ने की ही बाते करें कोई मजाक नहीं कोई इदर दर की कुछ भी बात मत कीजिए साइट को बुरा भी लगे साथ कहीं को लेकिन यह सच में डिस्ट्रेक्ट करता है अगर आप उसमें फि से आप बहुत डिस्ट्रेक्ट होंगे और दूसरी बात सर ने जब हमारा एड़ी का एक्जाम हो रहा था तो सर ने बोला कि जो साथी पार्टियों मैं अभी भी जा रही हो ना अगर जाना कंटिनु रखोगे तो भूल जा अपना सेलेक्शन तो मैं वैसी भी पहले भी नही कोई सोचल मीडिया अकाउंट नहीं वाटसब भी क्योंकि वह उसमें हमारी क्लास का वह आता था और वह जोरूरी था क्लास जोइन करने के लिए इस लिए तो अगर सेलेक्शन चाहिए तो मैंने तो यही स्टरजी अपनाई थी कि मेरा मैं कोई सोचल मीडिया होगरे मैं नह और स्पेसिफिक कोई घंटे निकालना पॉसिबल नहीं होता है और स्पेसिफिक के लिए इस लिए कहना चाहूंगी कि जब मैं तो ऐसे ही करते थी मैं खाना बनाते बर्तन वास ते जहाड़ पोचा करते और टाइम मेरा के और सोते टाइम ही मैं नहीं पढ़ती थी बागे अगर मैं उठी हूं नहीं काम कर रही हूं चाहे कुछ भी कर रही हूं मैं सुनते रहती थी और मेरे लिए जैसे की सक्षेट इस स्टोरीज मैंने सारे ऐसे सुनी और याद करी और सर ने फिर बोला कि आप ऐसा किजएगी जितनी भी आप सुनते हैं बार-बार सुनना कि सारे जितने भी प्लेजेय उनके चोटे चोटे उनकी करेक्टर वगर इसा बरे लिख लिए क्योंकि इसे भी किरेक्टरों सभी क्रवार कॉजा जाता है कि एके सारी रू recomend है और और नोट Και कोई जो कोट वगर होती हैं कोट को याद करने के लिए जो सूपर 50 कोट होते हैं या फिर जो सरने हमको लिखा हैं उनको दिन में एक बार जरूर में पढ़ लेती थी रिवाज कर लेती थी ताकि वो कोई भी उसका एक की पॉइंट उसमों होता था उसको याद करें दिमाग में करें पर स्ट्राईक कर जाएं और यह आए तो उसको पढ़ने के बाद हमको दिमाग में आ जाएusto हम उसको कर पाएं तो यह मेरे स्ट्रेटिजी रही और इसके साथ साथ ही मैं अपने जो ग्रुप के जितनी सदसिय हैं उनको भी धन्यवाद देना चाहूंगी क्योंकि मैंने मानती कि मेरा ये एक एक नंबर मेरे उन सारे साथियों का भी है उनके सवयोक्यों जैसे भी है जिनके साथ मैं जुड़ी रही अपने ग्रुप में इस तरह से मैंने तयारी की और अपने सफलता इसमें पाई इसके साथ ही अबको धन्यवाद देना चाहूंगी बिल्कुल भी मतलब विदाउट इस मोटिवेशन विदाउट इस गाइडेंस एं सपोर्ट आइक तो बिल्कुल स्योर है कि जिस तरह से उन्होंने गाइड किया हमको और एक चीज के लिए और नहीं केवल पढ़ाई के लिए नी उन्होंने जितना मोरली भी हमको सपोर्ट क किया है कहीं बार हम डिप्रेशन में भी आते हैं स्टुडेंट हम अपनी पढ़ाई को लेकर या फिर एक्जाम डेट आगे चले गई है जैसे कि एल्टी के दौरान हुआता है कि पहले अप्रेल मा हुना ता उसके बाद और ऑगस्ट में चले तो इस दौरान भी सर ने हमार कि मैं हमेसा एक लाइनर रहा हूं तो मुझे उनकी बात बहुत ही अच्छे लगते कि इतने बड़े इतनी बड़ी बसनार्टी है इतने बच्चों को कायट कर रहे हैं उसके बाद भी वो अपने आपको एक लाइनर कहते हैं तो उनकी मैं चाहते हूं कि उनकी ये क्वारिक् कि उनकी मैं थाइनर के लाइनर कमीन थे और काय़ कि और बस्तो अबंड हो कि टुझे उनकी हैं आपको एक लाइनर को कर रिम्टार्पटूं आपको कि उनकी ये बड़ना दीन स đến दिरा हैं रहे कि